लेसन नंबर 48, इसके अंदर हम IOTA की जो इंटीग्रल पावर्स हैं उनको डिस्कस करेंगे। हम ये बात जानते हैं IOTA होता है स्क्वायर रूट ऑफ है माइनस वन, तो हम iota power two, iota power three, iota power four and so on, ये जो IOTA के इंटीग्रल पावर्स हैं, जो पावर में इंटीजर आता है, जैसे नेगेटिव इंटीजर भी आ सकता है, पॉजिटिव इंटीजर भी आ सकता है, हम सिर्फ इंटीग्रल पावर को डिस्कस करेंगे इस लेसन में। पहले जो चीज़ हम जानते हैं, IOTA होता है स्क्वायर रूट ऑफ है माइनस वन। यहां से हम ये बात तय कर सकते हैं कि अगर दोनों तरफ स्क्वायर लिया जाए तो माइनस वन का भी स्क्वायर, इसका रूट का भी स्क्वायर लेंगे, और यहां से स्क्वायर रूट कैंसिल होके हमारे पास डायरेक्टली IOTA स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन। अब सिचुएशन ये है कि मुझे चाहिए IOTA क्यूब। अब मैं बारी बारी सारी पावर्स को डिस्कस करूंगा। IOTA क्यूब को हम लिख सकते हैं IOTA स्क्वायर इंटू IOTA, और ये क्या बनेगा, what is iota square, minus one into iota, तो ये आ जाएगा माइनस IOTA आ जाएगा। अब मैं स्टडी करूंगा IOTA पावर फोर को, तो IOTA पावर फोर क्या होगा, iota square into iota square, और IOTA स्क्वायर के बारे में जानते हैं वो होता है माइनस वन इंटू माइनस वन, तो IOTA पावर फोर आ जाएगा प्लस वन। अब हम स्टडी करेंगे IOTA पावर फाइव, तो ये iota square iota square into iota होगा। अब इसको कैसे लिखेंगे, इसको लिखेंगे IOTA स्क्वायर होता है minus one minus one into iota, तो IOTA पावर फाइव जो है ये आ जाएगा minus minus plus one into iota, यानी IOTA पावर फाइव आ जाएगा IOTA सिंपली। अच्छा, IOTA पावर सिक्स के बारे में जरा देखते हैं। IOTA पावर सिक्स होता है IOTA स्क्वायर होल क्यूब, ये पावर के ऊपर पावर है तो पावर मल्टीप्लाई होकर वही बन जाएंगी, IOTA क्यूब बन जाएगा। IOTA स्क्वायर होता है माइनस वन, माइनस वन क्यूब हो जाएगा माइनस वन। अगर IOTA पावर सेवन को डिस्कस किया जाए तो ये होता है iota power six into iota. IOTA power six को लिखेंगे iota square cube into iota. IOTA square होता है माइनस वन क्यूब इंटू IOTA, और ये होता है हमारे पास minus one into iota. This implies iota power seven जो है वो आ जाएगा माइनस है IOTA आ जाएगा।
इस तरह आयोटा पावर जो 8 है वो बनता है iota square power 4। Iota square होता है माइनस वन पावर फोर यानी कि प्लस वन। ये बात हमने माइंड में रखनी है कि माइनस वन की पावर जब भी आएगी इवन तो वो प्लस वन होगा, और माइनस वन की पावर जब भी आएगी ऑड तो वो हमारे पास माइनस वन होगा। नेगेटिव की पावर जब आती है ऑड तो वो नेगेटिव होता होता है, नेगेटिव की पावर आती है जब इवन तो वो पॉजिटिव बन जाता है। हमने आयोटा को डिस्कस किया, iota square, iota cube, iota power 4, iota power 5, iota power 5, iota power 6, iota power 7, iota power 8। हम हायर पावर्स को भी डिस्कस कर सकते हैं इसी पैटर्न पे। आयोटा पावर 9 है उसको लिख सकते हैं iota power 8 into iota. Iota power 8 जो है उसको हम लिख सकते हैं iota square whole power 4 and then iota. बड़ी से बड़ी पावर भी अगर होगी हमारे पास उसको हम ब्रेक करके तोड़ सकते हैं। अब हम पावर देखेंगे जो नेगेटिव इंटीजर्स वाली। फॉर एग्जांपल आयोटा पावर माइनस टू है तो 1 ओवर आयोटा स्क्वायर आ जाएगा। 1 ओवर आयोटा स्क्वायर क्या होता है? माइनस वन, यानी कि माइनस वन आ जाएगा। Iota power for example minus three है तो 1 ओवर आयोटा क्यूब होगा, 1 over iota square into iota होगा, 1 ओवर माइनस वन इंटू आयोटा होगा, तो ये minus one over iota and so on. इस तरह आयोटा पावर फॉर एग्जांपल हमारे पास माइनस सेवनटीन है तो 1 over iota power 17, 1 over iota power 16 into iota कर लेंगे और ये हो जाएगा 1 ओवर आयोटा पावर 16 होता है iota square power 8 into iota, 1 over minus one power 8 into iota, तो 1 ओवर आयोटा क्योंकि माइनस वन पावर 8 हो जाएगा प्लस वन और 1 ओवर आयोटा आ जाएगा। इस तरह से हम बाकी चीजें भी कर सकते हैं। तो इस लेसन में हमने आयोटा की जो इंटीग्रल पावर्स हैं उनको सिंप्लीफाई करने का तरीका सीखा। Thank you.